एक एक शन एक एक दिन हमारा इतना स्रिजनात्मक होना चाहिए कि अपने अपना निर्मान से फुर्शत नहीं भाई मैं कहता है नो वान डे एक वान लाइफ एक एक दिन इतना बड़ा टारगेट रखो एक दिन इतना बड़ा टारगेट होना चाहिए सब तरह से विद्यार्थिकाल का टारगेट अलग होता है बिजनेस का टारगेट अलग होता है पॉल्टिक्स का टारगेट अलग होता है ये ओट टारगेट हम अचीव ना करें तो हम फिर स्वामी राम देव स्वामी राम देव नहीं होगा अचारे बाक्षन अचारे बाक्षन नहीं मोदी मोदी नहीं होगा अमित्सामित्षान ही होगा एक एक दिन का टार्गेट अच्हीव नहीं किया तो फिर सारे सामाजी कारथीक राजनीतिक धर्मे को दारण आपके सामने एं मैं आज यहां इसलिए बैठा हो कि मैंने एक एक दिन जो मुझे करना चाहिए था वो किया है इसलिए यहां पर बैठा हूँ और जो वो टार्गिट सामने होता है तो फिर ये सब बातें तो छोटी पड़ जाती है इंदि माने जिन्दगी को एक डिफरेंट लेवल पर मैं लाना चाहता हूँ मतलब ये एक डिफरेंट लेवल पर और मैं अपने जैसे पागल अपने जैसे जुनून रखने वाले अपने मेरे जैसे दिवान की रखने वाले छोड़ो दुनिया की बात मैं कभी व्यक्ति पूजा का समर्थक नहीं रहा हूँ मैं तो कहता हूँ व्यक्ति नहीं व्यक्तित्व की उपासना करो चित्र नहीं चरित्र की उपासना करो मैं व्यक्ति निष्ट नहीं हूँ मैं सत्य निष्ट हूँ मैं वेदा निष्ट हूँ मैं राष्ट निष्ट हूँ मैं धर्म न्यायव निष्ट हूँ सेवा निष्ट हूँ लेकिन आपको एक बात कहता हूँ मैंने ठाना है जैसे देश में और हजारों लाखों करोडों प्रकार के काम चल रहे हैं मैंने ठाना है कि मुझे अपने रिशी संस्कृति को बचाना है उसको बढ़ाना है और उसको इतनी महिमा देनी है उसे देव संस्कृति, रिशी संस्कृति की इतनी बड़ी प्रतिष्ठा करनी है कि पूरी दुनिया की सबसे बड़ी संस्कृति, देव संस्कृति, रिशी संस्कृति, वेदा संस्कृति होगी भारती, ये संस्कृति होगी अब इसके लिए मुझे मैंने तो सवासो करोड के भारत में एकजार आदमी मांगे यहां तो 140 करोड की आबादी है उसमें मैंने कुन सा जादा बड़ा टारगेट रखा हुआ है लेकिन ये जो एकजार हो वो ऐसे हो कि मेरे मन विचार प्राण आतमा से एकात्म हो केक ही धुन एक ही धे भारत माता मेरी अराध्या है कर्म मेरा धर्म है कर्म मेरी पूजा है बस मुझे अपने कर्म से मुझे अपने स्वधर्म से मुझे अपने विद्या धर्म से मुझे अपने वेदा धर्म से मुझे अपने योग धर्म, अपने सेवा धर्म से, अपने स्वा धर्म से, अपने राश्ट धर्म से, अपनी भारत माता के अराधन करनी है और जिन्दगी का कोई धे नहीं है नजाने कितने लोग किस-किस पागलपन में जीते हैं पहाड़ों पर चड़ने का इत्पागलपन है मैंने देखा लोग 40-40 साल खाली पहाड़ों पर चड़ते ही जिन्दगी खपा देते हैं इनको क्या कहते हैं बोलो परवतारोही क्या कहते हैं बोलो क्या एजेंडा है सुबह से शाम तक पाड़ पर चड़ना है पाड़ पर चड़ना है अब तुमको बोलो पाड़ पर चड़ना है बोले स्वाम जी क्यों सजा दे रहे हैं बरफिली पाड़ियों पर चड़के वहां पता नहीं को we फान आते हो वार पर फिले और हजारों लोगों की कबरें वहां बन चुकी हैं हजारों हजारों लोगों की लाशें बिच चुकी हैं फिर भी चड़ने से नहीं मानते तो जब हजारों लोग माउंट एवरेश्ट पर चड़ने के जिद में वहां अपने आपको दफन कर सकते है तो क्या इस अध्यात्म के शिखर पर चड़ने के लिए लोग अपने आपको दफन नहीं कर सकते हैं सिर्पर कफन नहीं बांच सकते हैं मुझे तो इसी के लिए जी लिए मनमस्त फकीरी धारी है एक एधुन जै जै भारत जागने का वक्त आ गया खोन है स्वदेश के लिए आन है स्वदेश के लिए आबरू का ये सवाल है जान है स्वदेश के लिए और उमडते दिलों में आज तो फान ही उठा गया कफन बांद कर ये सफत ले लिए सिर पर कफन बांद लिया है कि अब तो यहीं करना है मैं देखो नजाने मैं कितने बार भिन भन प्रकार से इन बातों को का नजाने कितने जन्मों में हम डोक्टर रहे होंगे इंजीनियर रहे होंगे कितने जन्मों में हम नेता रहे होंगे अभी नेता रहे होंगे पतनी का प्यार पानार न जाने कितने बार पती बने पतनी बने हालिया हजारू बार पतनी बने कितनी बार ही एक्सपिरियंस करोगे एक बार वो भी तो एक्सपिरियंस करो जिसको हम कर रहे हैं देख लो कितने बार तुम पती बने कितनी बार पतनी बने कि चाओ कोई सामराज्य खड़ा करने कि चाओ तुमने सब किया था ये जीवन तो अनाद ही है और अनंतकाल तक रहने वाला वैं पहले कुछ कर लिया था और बज जाएगा तो फिर किसी जनम में हो जाएगा भई ये जन्म तो मुझे एक रिशी की तरह जी करके जीना ये भी बार तो इस भरष्ट सत्ता और व्यवस्था को उखाण करके दिखाना रुखना नहीं है